आज मैं आपके लिए नाइन्थ क्लास से कुछ अच्छे कोशन्स लेका हूं सेकंड चैप्टर के जो अलजाब्रिक एक्स आइडेंटिटी के कोशन्स हैं जिसमें आपको इस टाइप कोशन्स तो हर बार एक्जाम में मिल जाते हैं यह एक्चुल में आपके एक्जाटी के कोशन को कैसे कर सकते हैं आपको इसके लिए कुछ आइडेंटिटी इस हैं जो याद होनी चाहिए वह आपके एक्जाटी के बुक्स में गिवन है अदरवाज में के साथ साथ आपको बताते जाओंगा और और वीडियो देखने के लिए आप लिस्ट में जाए हैं वहां से करेंगे इस कुछ न को एक्स प्लस वन बाइक सिक्वल टू रूट फाइब दे रिखा है और निकालना का है फाइंड एक्स स्क्वाइर प्लस वन बाइक सिक्वार तो बहुत एजी वैथर से बहुत सिंपल से मैं आपको देखो यहां पर इसके पावर कितनी है कुछ भी नी फाइब यहां पावर के निकालना है यहांट में स्क्वायर करना है तो प्लस बी का फॉर्म का फॉर्म। तो हमाइब सकते हो इसको भी बोल सकते हैं लुक्त को फार्मुला बने के वह आपको पता है क्या होता है क्या होता आप साइड में लिख देंगे लक्सी अपना सब्सके लेटें सकते हैं इसो solve कर लेते हैं A का square क्या होगा x का square A का मतलब x यह तो x का square plus one by x का square तो दोनों का अगर ही square करना है one का square करेंगा one आएगा और x का square करेंगा तो x पर square आजाएगा तो A का square plus B का square होगा plus two यह भी two into A की value क्या x into B क्या one by x तो यह formula पर हमने value रख दिये square से जब cancel करेंगे square से solve करेंगे तो root cancel हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 5 यह यह simple सा बोलेजिए root 5 और root 5 को multiply करने पर क्या आता है 5 अभी हो गया x square plus 1 by x square इससे यह cancel हो जाएगा multiply में तो यह plus का 2 बचा प्लस का 2 इकवर के बाद जाएगा तो कितना हो जाएगा 5 माइनस 2 इधर 5 था इधर कितना plus का 2 तो इधर आके माइनस का कितना answer आ गया 3 यह आपका answer आ गया तो बस इस तरीके से simple सा solution करना होता है और सारे answer आ जाते हैं आई अगला question देखते हैं अगले question दो बोला हुआ है if x square plus 1 by x square equal to 66 तो कभी पर whole square के questions इस तरी किसे होंगे तो कोईचा भी आप स्क्वाइर करना है आपको चाहाँ प्लस मोह माइनस में answer आ जाएगा अब यहाँ पर square दे रखा है माइनस में 1 by x निकालना है तो simple सा है देखो आपको निक पावर 2 में तो दिये रखा यानि square से में तो है और single power वाली value निकाल दी है यह positive यह negative है अगर ही positive है और यह भी positive निकालना होता तो आपको पता है कि फॉर्मुले में अगर हम 66 दिख रहा है नहीं आपस में लगभग पर्फेक्ट square नंबर के आज पास का नंबर दिख रहा है 64 पर्फेक्ट square होता है उसने दो ज्यादा है यह अगर प्लेस में निकालना है प्लेस में निकालना होता है तो साइट question इस तरह होता है यह पर 62 होता है और यहां पर 62 होता है इसमें भी 2 add 2 add formula हमारा बन जाता और easily solve कर लेते हैं बट क्या है कि हम minus में निकालना है तो minus में भी simple सा कर लेंगे x square plus 1 by x square जो हमें given है पहले वो लिखेंगे इसके बाद क्या करेंगे minus 2 इधर भी कर लेंगे और minus 2 इधर भी कर लेंगे इससे फायदा क्यों यहां पहली देना आप साइड में कि on subtracting to both sets दोनों और से दो घटाने पर तो इसके बाद करेंगे क्या देखो यह formula बन गया है 2 तो दिख रहा है आपको देखो मैंने यहां पे a b लिखा था यह प्लस में 2 into a into b तो इससे तो यह cancel हो जाता है यहां भी अगर हो अब भी तो भी cancel हो जाएगा तो उससे कोई फार्ग ने पढ़ता वह लिखिए आप ना लिखिए क्योंकि वह cancel हो जाना है तो इसलिए वह x into one by x नहीं दिख रहा है बट यह formula आपका बन गया पूरा formula किसका बन गया a minus b का whole square तो आप इससे क्या लिख सकते हैं x minus one by x का whole square और equal के बाद क्या equal के बाद क्या हो जाएगा 64 उसके बाद आप इससे solve कर सकती यह square equal के बाद जाएगा तो क्या सेट जाएगा तो value क्या जाएगी या फिर आप इसको 8 का square टोड़ेंगे square से square कर जाएगा तो इसकी value कितने आजएगी 8 answer आजएगा simple है तो यहाँ पर क्या करना था यह formula बनाने था हमें और formula जब बन गया दो घट आता ही तो इससे solve कर लेंगे आपका answer easily आ जाएगा 8 आजएगा है इस question में आपको given है कि x plus 1 by x x equal to 4 है और find करना है find the value of x e power 3 plus 1 by x e power 3 तो power 3 का मतलब cube हो गया घन और power 3 निकाल ली हो तो simple सा जो निकालना हो वही solve करना है आपको अगर square निकालना हो तो squaring both side करते power 3 solve करनी तो power 3 दोन साइट करना पड़ेगा तो on cubing both side cube का मतलब दो और घन करने पर आपको लिख देना होगा मैं लिख नहीं रहा बड़ आपको बता रहो क्या करना है इधर भी power 3 करनी है और इधर भी power 3 आप इधर side में लिख सकते हो on cubing both side इसको solve करेंगे यह formula बन गया है x plus 1 by x यानि कि इसा अगर a बूलते हैं तो यह b a plus b का whole cube का formula a plus b का whole cube का formula आपको आता होगा क्या होता formula a की cube plus b की cube plus 3 a b और bracket में a plus b तो यह formula होता इसका बिस formula पर इससे solve कर देजिए a की cube का मतलब a की value क्या है x है x की cube plus 1 by x की cube b की cube भी हो गया plus 3 a b है तो 3 into a की value क्या x a की value x into b की value 1 by x bracket में क्या a plus b a की value x और b की value 1 by x equal to में क्या 4 की power 3 करने 4 का cube करना तो 64 होगा 4 का cube 64 होता है अब इसको solve कर लिजिए यह x की cube हो गया plus 1 by x की cube हो गया x से तो x cancel हो गया x से x cancel हो गया तो यह क्या बचा 3 plus 1 by x power 3 equal to जब इसे minus करेंगे तो कितना आएगा minus करने पे 52 आ जाएगा तो इस तरीक से question हो जाते है तो easy question है concept भी easy है बस आपको समझना है कि किस तरीके से करना होता है आईए एक दो question और discuss करते है इस question में आपको power 4 calculate करना power 4 तक जाना है x plus 1 by x equal to 3 given है आपको find करना है x c power 4 plus 1 by x c power 4 तो simple दो power 4 लाना है तो अगर power 2 आ जाए पहले और 2 का फिर square करते हैं निकाल के लिए उसका फिर से square करते हैं तो power 4 जाएगा on squaring both sides केजिए तो squaring both sides करेंगे तो दोन side square का formula लगाईए यहां पर लिख देना हर बार ध्यानक नहीं on squaring both sides अब यह a plus b का whole square का formula बन गया formula भी side में लिख देना है यहां solution कर रहा हूंग बस कितना हो जाएगा a का square plus b का square plus formula में क्या होता है 2ab तो 2 into a की value क्या x into b की value 1 by x x to x cut गया x square plus 1 by x square equal to यह plus का 2 equal के बाद जाके minus का 9 में से 2 minus होगा तो कितना आएगा 7 तो यहां तक तो आ जाएगा यहां तक तो कोई problem नहीं होगी आपको इसके बाद क्या करेंगे अब squaring form में आ गया है अब power 4 के form में लाना है हमें answer तो on squaring both sides again लिख लेना again squaring both sides दुबारा दोनों और work करने पर यहां पर भी आपको लिखना था on squaring both sides तो अब इसे दुबारा square यहां पर square भी है दोनों side square करेंगे तो कैसे होगा यह x square plus one by x square जो है इस पर भी whole square चट जाएगा और जो seven है इस पर भी whole square लग जाएगा अब यहां भी formula होई लगेगा यह अपने आप में a और यह a का square भी लगेगा a plus b का whole square का formula a का square कितना हो जाएगा x का square हो और उसका भी square करेंगे x का square और whole square plus one by x का square और total का भी whole square plus two a b होता है तो two into a की value क्या है x square multiplied b की value क्या है one by x square और equal to में क्याएगा seven का square कितना होता है 49 तो यहां तक तो कोई समस्या नहीं होगी अब यह कितना हो जाएगा x to power 4 हो जाएगा दो और मल्टिपलाइंगों चार हो जाएगा यह कितना हो जाएगा one का square करेंगा one ही जाएगा और इसका करेंगा तो x to power 4 यह cancel हो जाएगा multiply में से में तो यह कितना बचा two plus का two equal के बाद जाएगा तो 49 में से minus हो जाएगा 49 माइनस two कितना होगा 49-2 बता सकते हैं कितना होगा 47 तो इस तरीकी से सिंपल से करना होता है यानि पावर 4 निकालने तो दो पर स्कायर करना होता है जबर कुछी भी नहीं करना होता है तो काफी easy questions है एक question और करते हैं बहुत एच्छा question करते हैं छोटा सा question है अब इस question में given है if x plus 1 by x equal to 2 find x की power 2018 plus 1 by x की power 2019 अब यहां कुछ भी हो सकता है power बहुत बढ़ी हो सकती बट ऐसे question का एक format होता है एक pattern होता जिस pattern पर question बना जाते हैं तब ही हो सकता है अनिक हम कुछ भी लिख दें और question बन जाए तो यहां पर जब भी भी x plus 1 by x equal to 2 given है x plus 1 by x plus 1 by x equal to 2 given इसका मतलब होगा कि x की value 1 होगी हमेशा तो आपको एक line लिख देनी पड़ेगी if x plus 1 by x equal to 2 then x equal to 1 तो x equal to क्या होगा 1 कैसे होगा तो आपको पता है इसे मालूम मैं x value अगर 1 रखता हूँ side में मैं solution कर दे रहा हूँ थोड़ सा समझाने के लिए x value 1 रखता हूँ plus 1 by x value 1 रखता हूँ और equal में कितना है 2 तो देखो आप इस जाए solve करोगे तो यह तो 1 और यह भी 1 तो दोनों side क्या हो अगर 2 और 2 equal हो रहे इसका मतलब भी equation को satisfy कर रहा है और equation को satisfy कर रहा है तो x की value अगर 1 है तो आप simple सा x plus 1 by x equal to कभी भी 2 देखे तो x value अपने आप 1 ले लिए और ऐसे question भी exam में आते हैं competitive exam में तो काफी आते हैं इसे question तो यहां पर कुछ नहीं करना आपको बस इस पर value रखनी है x की value कितनी रख सकते हैं एक तो एक की power दो हजार अठारा प्लस एक बटे एक की पावर 2019 2019 इसी तरीके से question को माइनिस में पूछा जाता है तो माइनिस में पूछा जाएगा तो यहां पर x plus 1 by x equal to 2 है और यहां minus पूछ लिए गया है तो वहां solve पर दो जीरो तो यहां इस case में प्लस में प्लस में पूछा भाए दो बार आपस में पावस तो दो आंसर आता है और इन दोर में माइनिस लगा रखा होगा तो जीरो आएगा तो इस तरीके से questions हो जाते हैं तो इनके लि question देखेंगे और काफी बड़े questions और बाखी जो जोड़े लेए दूसर को share केजिए और चैनल सब्सक्राइब गड़ लीजे जरूर चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में ओके बाबाए